बिल अधिक आया है, बिजली बिल को लेकर उभोकता विद्ध विभा के दफ्तरों के चकर काट रहे लेकिन उनके सुनने वाला फिलहाल कोई नहीं है कोरोना के सकाल में सबका बुरा हाल हो गया है लॉकडाउन ने जिन्दगी को मुफलिसी में कैद कर दिया है सूबे में 22 मार्च से लॉकडाउन लागू था, इसके बाद लोगों के कामधन दे, सब चौपट हो गया तो कई लोगों का रोजगार भी छिन गया ऐसे में सरकार ने बिजली बिल के दरों में छोट देने की बात कही थी लेकिन अब अनलोक के साथ ही बिजली के बिल उभुकताओं के पास पहुँचे तो लोगों को बिजली बिलों का ऐसा जटका लगा कि वो चकरा दे 300 से 600 रुपे तक जिन उभुकताओं का बिजली का बिल आता था अब उनका बिल 2 से 3,000 रुपे तक आया है वही कई लोगों के बिजली बिल 10,000 रुपे या फिर उससे भी ज़ादा आये है ऐसे में पिछले कई महीनों से आर्थिक मंदी जहल रहे लोगों के सामने बिजली बिल का भुकतान करना एक बड़ी चुनौती हो गया है बीजेपी ने भी सरकार के खिलाफ चार महीने का बिजली बिल माफ करने की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन किया अपने बिजली बिल संबंधित गड़बडियों को दूर करवाने के लिए बड़ी संख्या में लोग बिजली विभाग के दफ्तरों में पहुँच रहे हैं लेकिन ज्यादतर लोगों को निराशा ही हाथ लग रही है AEN City योगेश पंचाल ने बताए कि लॉकडाउन के दौरान लोगों ने एवरेज बिल जमा करवाए थे अब मीटर रीडर ने जब वास्तिविक रीडिंग की तो यूनिट ज्यादा होने से बिल बढ़े हुए है AEN पंचाल ने कहा कि 99 प्रतीशत बिल सही है इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है फिर भी अगर कुछ लोगों को समस्या है तो उन्हें दूर किया जा रहा है जिन लोगों के बिल ज्यादा होने से भरने में परिशानी है तो उन्हें भी पार्ट पेमेंट के माध्यम से राहत दी जा रही है बहराल बिजली विभाग के अधिकारी तो बढ़ी हुए बिलों को ठीक बता रहे हैं लेकिन कोरोना महमारी के उपजे आर्थिक संकट के बीच बढ़े हुए बिजली के बिलों ने बिजली भोकताओं के लिए जख्म पर नमक का काम किया है ऐसे में उपफ़ोकता अब सिर पकड़े बैठे हैं कि अब बिजली बिल भरें तो कैसे भरें अखिलेश शर्मा, जी मीडिया, डुंगर